हेलो दोस्तों, welcome to fundamental trader. आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक एजुकेशनल वीडियो लेकर आया हूं, जहां पे हम डिस्कस करेंगे कि ये IPO होता क्या है, क्यों कोई कंपनी जो है वो IPO लेकर आती है और IPO को लाने की क्या वजह होती है और किस तरह से प्रमोटर्स और फाउंडर्स जो है वो शेयर का डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। तो ये सब हम इस वीडियो में समझेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आ, तो IPO के प्रोसेस को समझने के लिए हम एक एग्जांपल लेते हैं। एग्जांपल ये है कि मान लीजिए कोई पर्सन है जिसका नाम ए है, जो मैं ये बता रहा हूँ, ये कोई पर्सन है ए, इसकी एक कंपनी है एक्स वाई जेड, ठीक है। इस एक्स वाई जेड कंपनी को बनाने के लिए इसने पाँच लाख रुपए लगाए। तो ए ने एक्स वाई जेड में पाँच लाख रुपए लगाकर ये कंपनी बनाई। तो स्टार्टिंग में जब ये कंपनी बनाई तो इसका जो ओनरशिप है, मतलब हंड्रेड परसेंट कंपनी का जो मालिक है, जो फाउंडर है, वो सब कुछ पर्सन ए है, ठीक है। इसकी कंपनी एक्स वाई जेड ये है। अब लेकिन जो पर्सन ए है, जो जिसकी कंपनी एक्स वाई जेड, उसे और ज़्यादा कैपिटल चाहिए कंपनी को और ऊपर ले जाने के लिए, कंपनी में और इन्वेस्टमेंट चाहिए। देखिए, किसी भी कंपनी को और ज़्यादा ऊपर लेके जाना है तो उसे और ज़्यादा पैसे की ज़रूरत पड़ती है। तो जो पर्सन ए है, उसकी जो कंपनी है उसे और ज़्यादा पैसा चाहिए, तो वो कहाँ जाएगा? वो किसी इन्वेस्टर के पास जाएगा जिसके पास बहुत सारा पैसा है, या फिर किसी बैंक के पास जाएगा। लेकिन बैंक तो आपको ऐसे पैसा नहीं देगी, वो लोन देगी। ए को लोन नहीं चाहिए, उसे ऐसा चाहिए जो उसके कंपनी में पैसा लगाए और जिससे वो कुछ हिस्सेदारी उसे दे दे। या फिर ए जो है वो एफ डबल आई के पास जाएगा, यहाँ से भी उसे पैसे मिल सकते हैं। तो ए किसी के पास में जा करके अपने पैसे को मांग सकता है, बदले में वो क्या करेगा, हिस्सेदारी अपनी कंपनी की उसे दे देगा। तो एग्जाम्पल पे मानते हैं ए जो है वो राकेश जी के पास गया, राकेश झुनझुनवाला के पास। राकेश झुनझुनवाला ने, राकेश झुनझुनवाला जो है उनके पास बहुत पैसा है, वो कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं। ए गया, ए ने बोला कि सर मेरी जो कंपनी है वो एक्स वाई जेड कंपनी है, ये बिजनेस है इसकी, करंट में इसे ये जो बैलेंस शीट है आप वो दिखाएगा। राकेश जी को बोलेगा कि मेरी कंपनी इतने प्रॉफिट बना रही है, अगर आप चाहो तो मेरी कंपनी में कुछ इन्वेस्टमेंट कर दो, मुझे पैसे की ज़रूरत है। राकेश जी बोलेंगे कि ठीक है, मैं तुम्हारी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करूँगा। तो, तो अब ये जो एक्स वाई जेड कंपनी है इसके अंदर दो चेंजेस आ गई। पहली बात, जो ए है जिसके ये कंपनी है एक्स वाई जेड, इसने अपनी 95% हिस्सेदारी ही अपने पास रखी, 5% जो हिस्सेदारी है वो राकेश जी को दे दिया, क्योंकि राकेश जी ने इसके कंपनी में एक लाख रुपए इन्वेस्ट कर दिया। तो अपनी ओनरशिप उसे राकेश जी को इसने पाँच परसेंट दे दिया। इसका मतलब ये है कि अब कंपनी जो भी कमाएगी, ये एक्स वाई जेड जो कंपनी है, ये जो भी मुनाफा कमाएगी, उस मुनाफा का पाँच परसेंट राकेश जी को भी मिलेगा इस एक लाख के बदले में। तो इस तरह से अपनी हिस्सेदारी को ए ने डाइल्यूट कर दिया, मिक्स कर दिया। पहले ये हंड्रेड परसेंट का हिस्सेदार था, कंपनी पूरी की पूरी इसकी थी, लेकिन अब इसने पाँच परसेंट राकेश जी को भी दिया। ओनरशिप नहीं दिया है, बस हिस्सेदारी दी है। ये हिस्सेदारी जो है इसके मैनेजमेंट पे आ सकती है, जैसे अगर promoters as a Rakesh ji तो आज प्रोमोटर बन गए ना एक्स वाई जेड कंपनी की, तो अब ये बोर्ड ऑफ मीटिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। कंपनी की जो भी प्रॉफिट होगी उसमें इनका हक बनता है, वो इस प्रॉफिट को भी लेंगे, तो ये फ़ायदे हो जाते हैं राकेश जी को। तो इसी तरीके से ये जो ए है जिसकी कंपनी एक्स वाई जेड है, वो और भी लोगों के पास जाता है, और भी वो और भी लोगों के पास जाता है, कैपिटल की रिक्वायरमेंट माँगता है, क्योंकि जैसे जैसे उसकी कंपनी बड़ी होती जा रही है, एक्स वाई जेड जो कंपनी है वो मार्केट में और बड़ी होती जा रही है, उसे कैपिटल की ज़रूरत पड़ती जा रही है। तो वो जिस किसी से भी, जैसे राकेश जी जैसे ही लोग या फिर एफ डबल आई लोग जो इसे पैसे देते हैं, वो इनके प्रोमोटर्स बनते जाते हैं। तो इस ए कंपनी ने मान लो तीन से चार साल दिए अपनी कंपनी को, और ये कंपनी अब कुछ अच्छी एक कंपनी बन चुकी है और इसके बहुत सारे प्रमोटर्स भी आ गए हैं। और अब जो कंपनी है उसकी कैपिटल भी बहुत अच्छी हो गई है, बाहर मार्केट में इसकी पहचान बन चुकी है, इसकी एक खुद की ब्रांड भी है, और साथ ही साथ अब इसके कुछ प्रोमोटर्स भी बन गए हैं, एक, एक कंप्लीट बोर्ड बन चुकी है जिसके अंदर कुछ लोगों ने, कुछ बड़े पैसे वाले लोगों ने पैसे लगाए हैं इसके अंदर और प्रॉफिट भी कमा रहे हैं। तो पहले जो था एक्स वाई जेड जो था ये कंपनी, उसके पास सिर्फ हंड्रेड परसेंट की ओनरशिप थी ए के पास, जो इसका ओनर है, जो इसके फाउंडर है ए। लेकिन अब जो कंडीशन है, तीन चार साल मान लो यह कंपनी को बीत गए काम करते हुए, अब ए ने है, अब ए के पास जो है सिर्फ और सिर्फ एट्टी परसेंट ही होल्डिंग बची है, बाकी के ट्वेंटी परसेंट जो शेयर होल्डिंग वो ट्रांसफ़र कर दी अपने प्रोमोटर्स को। प्रोमोटर्स मतलब वो लोग जो इस एक्स वाई जेड की कंपनी में पैसे लगाए हैं, और वो पैसे तब लगाए थे जब ए गया था इन प्रोमोटर्स के पास कि मुझे पैसे की ज़रूरत है, आप मेरे कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर दो। लेकिन ये कंपनी और बड़ी होते जा रही है, ये कंपनी यहाँ पे भी नहीं रुकी, उसे और ज़्यादा कैपिटल की ज़रूरत है। अब इतने ज़्यादा पैसे की ज़रूरत है जो कोई इंडिविजुअल इन्वेस्टर या फिर इंडिविजुअल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस इस पे पैसे नहीं लगाएगा। तो अब ये क्या करेगा कि ये जाएगा सेबी के पास और सेबी को ये बोलेगा कि मुझे IPO लानी है अपनी कंपनी एक्स वाई जेड के लिए। तो सेबी इसकी बैलेंस शीट वगैरह सब कुछ देखेगा, इसके कोर्ट के केसेस तो नहीं है, जो भी है ऊपर नीचे सब कुछ देखने के बाद इसके IPO को लेके आएगा। और IPO इसलिए लाते हैं क्योंकि जब कोई आ, इंडिविजुअल इन्वेस्टर अब इसमें इन्वेस्ट नहीं कर सकता क्योंकि अब इसकी रिक्वायरमेंट की कैपिटल जो है वो बहुत ज़्यादा है। अब इसे कुछ दस करोड़, बीस करोड़ नहीं चाहिए, अब इसे हंड्रेड करोड़ चाहिए, फाइव हंड्रेड करोड़ चाहिए, थाउज़ेंड करोड़ चाहिए इसे, तब ये जाकर IPO लेके आता है। तो ये कंपनी अब जो एक्स वाई जेड कंपनी है, ये IPO के थ्रू फाइव हंड्रेड करोड़ और वन थाउज़ेंड करोड़ की जो इसकी कैपिटल की रिक्वायरमेंट है, वो अपनी रिक्वायरमेंट को पूरी करने के लिए IPO लेकर आएगा। तो ऑलरेडी जो एक्स वाई जेड की कंपनी है IPO लाने से पहले ए के पास जो है वो 80 परसेंट ही शेयर होल्डिंग है, 80 परसेंट ही ओनरशिप है, 20 परसेंट ऑलरेडी प्रोमोटर्स के पास है। लेकिन IPO लाने के बाद SEBI का जो एक फॉर्मुलेशन है, एक रूल है, कंपनी जो है एक्स वाई जेड जो कंपनी है वो मैक्सिमम सेवेंटी फाइव परसेंट ही अपने पास होल्डिंग रख सकते हैं वो और उसके प्रोमोटर्स, बाकी का ट्वेंटी फाइव परसेंट आपको पब्लिक में देनी होगी। तो अब एक्स वाई जेड क्या करेगा, इसकी जो कंपनी है ए क्या करेगा, ए के पास अगर 80 परसेंट की शेयर होल्डिंग थी तो वो 20 परसेंट डाइल्यूट कर देगा, पब्लिक को दे देगा जब IPO लेके आएगा तो 20 परसेंट ये दे देगा, प्रोमोटर्स भी अपना कुछ जेब खाली करेंगे, वो 5 परसेंट डाइल्यूट कर देंगे। तो इस तरीके से जो एक्स वाई जेड जो है वो 100 परसेंट की जिस जिसकी शेयर थी, शेयर होल्डिंग थी, वो अब डाइल्यूट हो जाएगी सेवेंटी फाइव परसेंट में, जहाँ पे जो ओनर है, जो फाउंडर है पर्सन ए, वो अपनी हिस्सेदारी को और ज़्यादा बेच देगा। मतलब पहले जो थी वो तो 80 परसेंट थी, अब वो और 20 परसेंट दे देगा। तो हो सकता है पर्सन ए के पास जो है वो अब 60 परसेंट की ही हिस्सेदारी बचे और प्रोमोटर्स भी 5 परसेंट अपने जेब खाली करेंगे ही। तो इस तरीके से एक IPO लेके आती है, इस तरीके से शेयर होल्डिंग का डिस्ट्रीब्यूशन होता है और कंपनी अपना कैपिटल का रिक्वायरमेंट पूरा करती है। और ज़रूरी नहीं है कि ये जो कंपनी IPO लेके आती है वो कंपनी अपनी एक्सपेंशन के लिए ही लेके आती है या फिर आ, कंपनी अपनी डेप्ट को पूरी करने के लिए भी लेके आ सकते हैं। हो सकता है मान लो कंपनी ने बैंक से डेप्ट लेके रखे हो, वो डेप्ट को पूरी करने के लिए वो IPO लेके आ सकता है। तो IPO लाने की वजह कोई भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। कंपनी को जब पैसे की ज़रूरत होती है तभी वो IPO लेके आता है, लोगों से पैसे उठाता है क्योंकि वो बैंक से लोन नहीं लेना चाहता, वो आम लोगों से ही पैसा उठाएगा क्योंकि IPO लाने के बाद ये एक डेप्ट नहीं बनता है कंपनी के ऊपर। कंपनी के ऊपर डेप्ट थोड़ी ना बना, बैंक से अगर वो पैसे लेगा तो वो एक डेप्ट हो जाएगा कंपनी के ऊपर, एक सरदर्द रहेगा। लेकिन अगर वो IPO लेके आता है तो retail investors, F double I, ये लोग से पैसे लेके चला जाता है और ये डेप्ट नहीं बनता है कंपनी के लिए। तो कंपनी का कैपिटल का रिक्वायरमेंट भी पूरा हो जाता है और डेप्ट की भी जरूरत नहीं पड़ती।
तो ये फ़ायदा होता है। तो उम्मीद है आपको IPO जो है वो समझ में आ गया होगा कि कैसे आती है IPO, शेयर होल्डिंग की डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होती है और किस तरीके से एक, और आपको ये भी समझ में आया होगा किस तरह से एक छोटी सी कंपनी एक बड़ी कंपनी बनती है। हंड्रेड परसेंट के शेयर होल्डिंग से किस तरह से वो सिक्सटी और सेवेंटी परसेंट तक की होल्डिंग ही रख पाते हैं और थर्टी परसेंट तो डाइल्यूट ही हो जाती है उनकी। और अगर फिर भी इस IPO से रिलेटेड आपको कुछ क्वेरी आती है तो आप वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। कुछ अच्छे फंडामेंटल्स वाले स्टॉक में अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हो तो मेरे साथ मेरे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाओ। मैं वहाँ पे आपको अच्छे फंडामेंटल के stocks बताता हूँ। वहाँ पे अच्छे आपके रिटर्न बन सकते हैं, more than five percent, more than ten percent के रिटर्न बनेंगे आपके। तो न्यू चैनल है अभी, अगर आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, कमेंट में पिन कर दिया है। टेलीग्राम की लिंक अगर कमेंट में ओपन नहीं होती है तो वीपीएन ऑन कर लेना, वीपीएन लगाने के बाद ओपन लिंक हो जाएगी। तो टेलीग्राम एक अच्छा सोर्स है। अब मैं चाहता हूँ कि आप वहाँ पे ज़रूर आओ, कुछ दिन रह के देखो, अगर आपको अच्छा नहीं लगे तो लीव कर लेना, आगे आपकी मर्जी। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर बताएँ।